Hello friends, Riya Naman kitchen blogs में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ में फिर से कुछ टिप्स और ट्रिक्स लेकर के आई हूँ। क्या क्या रहे हैं आप फुल वीडियो को देखें तभी पता चलेगा। तो देखते हैं पहला टिप्स। और यहाँ पे मेरा पहला है ये, ये क्या होता है कि हम मतलब दीवार पर ये डबल साइड वाला जो टेप होता है इसको हम अगर लगाते हैं उस पर बैलून वगैरह मतलब बर्थडे वगैरह में लगाते हैं तो ये फिर एक बार अच्छे चिपकने के बाद में फिर इसे छुड़ाना बहुत मुश्किल होता है। इसे आप इजी तरीके से किस तरीके से अलग कर सकते हैं वॉल से। तो पहले तो इसे ज़बरदस्ती ना करें निकालने की, जितना भी आप निकालने की कोशिश करो ये नहीं निकलेगा, फिर ये टूट जाता है तो फिर बिल्कुल भी नहीं निकलता है। ये यहाँ पे मैंने लिया है चाकू। चाकू को आपको पहले गैस पर अच्छे से गर्म कर लेना है, उसके बाद आसानी से आप देख सकते हैं। आप चाकू की जगह हेयर ड्रायर जो होता है उसको भी ले सकते हैं, पर चाकू से भी आसानी से निकल जाता है। थोड़ा बहुत तो देखो निशान रह ही जाएगा, पर यह कि टेप बिल्कुल अलग हो जाएगा। तो निशान ऐसा नहीं है कि निशान भी मतलब मिट जाएगा। तो निशान वगैरह को आप कुछ मतलब वाइट लगा सकते हैं इस पर, अगर आपके पास में कुट्टी वगैरह है तो। तो यहाँ पे देखिए आसानी से सारा जो टेप है वो निकल गया है और थोड़ा बहुत निशान तो रह ही जाएगा। और मैं आपको बताऊँ कि मतलब निशान भी नहीं रहेगा तो निशान तो फिर भी रह ही जाएगा थोड़ा सा, बट ये कि टेप हट जाता है। तो यहाँ पे आप मैंने आपको बहुत ही आसान तरीका बताया है बॉल से टेप करने का। और यहाँ पे मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, बर्तन तो हम सब लोग धुलते ही हैं, ऐसा एक दिन भी नहीं होता है। तो बर्तनों को लेकर मेरा टिप्स यही है कि मतलब कभी क्या होता है ना, हमें फटाफट से कहीं जाना होता है और सिंक में हमारे बर्तन पड़े हुए होते हैं, तो लगता है कि मतलब बहुत किचन बहुत बेकार लगती है जब हम कहीं जा रहे होते हैं और किचन में हमारी मतलब सिंक में बर्तन है। आपको एक काम करना है, फटाफट से आपको जाना है। तो जिस तरीके से अभी मैं इनको बस ऐसे ही इनमें जो झूठन होती है, दूध के बर्तन हैं, चाय के हैं, जिस सब्जी के हैं, जिसने खाना खाया है, आप सारे ही बर्तनों में पानी एक बार निकाल दें सारे में अच्छे से। अभी साबुन लगाने के लगाते हैं या फिर हम अच्छे से धुलते हैं तो थोड़ा उसमें टाइम लगता है, तो आपको सारे बर्तनों में से झूठन निकाल देनी है। और टाइम जब आप आते हैं तो तुरंत ही पहले बर्तन साफ़ करेंगे, तो ज़्यादा टाइम, सबसे ज़्यादा टाइम तो इसी में लगता है जब सारे बर्तनों को पहले वॉश करना रहता है, अच्छे से सारी जूठन वगैरह निकालनी रहती है, उसके बाद ही हम साबुन वगैरह लगाते हैं अच्छे से इनको धुल के पहले, तभी हम इनको मांजते हैं। तो मैं कभी मतलब कहीं एकदम अचानक से कहीं जाना रहता है या टाइम कम होता है तो कोई काम भी पड़ जाता है, तो आप ना इस तरीके से बर्तनों को जूठन निकाल करके आप रख दें। तो ये कभी कभार ही होता है, वैसे तो हमें बर्तन हमेशा अच्छे से साफ़ ही करने चाहिए, बट मेरा ये टिप्स इसी को लेकर है कि मतलब टाइम नहीं है और फटाफट से जाना है, उसी के लिए है। तो मैं इसी तरीके से जूठन वगैरह जो रहती है साथ ही साथ सारा निकाल करके ये जो काम आपको ज़रूर, यहाँ पर मैंने अभी इनको पानी से धुला है, अभी साबुन वगैरह नहीं लगाया है, जब टाइम होगा तो तब कर देंगे सबसे पहले।
यही रहेगा, सिंक में बर्तन पड़े हुए होते हैं, बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं, पर आप सिंक को ज़रूर से ही साफ़ कर दें पहले, जाने से पहले कहीं जाना है तो। और किच सिंक आपकी साफ़ रहेगी, बर्तन धुले हुए रहेंगे तो माज, मांजने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। फिर आधा काम तो आपका, आधे से ज़्यादा काम तो पहले ही हो गया है जब हमने इनमें से जूठन वगैरह निकाल के रखी है। तो आप इस तरीके से इस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये मैं बहुत बार मतलब मैंने ये ट्राई किया है तो बहुत आसान लगता है फिर बर्तन साफ़ करना। यहाँ पे मेरा टिप्स है सब्जी को लेकर, तो यहाँ पे मैंने बनाई है तुरई की सब्ज़ी। तो बहुत लोगों को तुरई की सब्ज़ी ज़्यादा पसंद नहीं होती है, बट मैं अपने तरीके से आपको बताऊंगी कि मैं किस तरीके से बनाती हूँ जिससे कि मेरे घर में बच्चे बड़े सब अच्छे से खाते हैं। तो फुल रेसिपी मैंने यहाँ पर नहीं दी है, मैंने कुछ टिप्स इसके साथ में शेयर किए हैं। सबसे पहले तो आपको जब आप तड़का लगाते हैं इसमें तो अजवाइन में लगाएं, जीरे में ना लगाएं। जीरा से उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है, अजवाइन में ही आप लगाएंगे तो आपकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। आप में से कोई भी अजवाइन में बनाता है तो मुझे कमेंट करके बताएं। उसके बाद आपको जब सब्ज़ी आपकी बन जाए उसमें एक चीज़ ऐड करना है जिससे कि सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसमें टमाटर का यूज़ मैं कभी भी नहीं करती हूँ, खासकर तुरई की सब्ज़ी में। लास्ट में जब सब्ज़ी बनने के बाद आप गैस ऑफ करने वाले हैं तो इसमें मैंने डाला है आधा नींबू का रस। इससे सब्ज़ी का, क्योंकि हमने इसमें टमाटर यूज़ नहीं किया था, थोड़ा खट्टापन सब्ज़ी में होता है तो अच्छा लगता है, उसी के लिए मैंने डाला है इसमें आधा नींबू का रस। आप इस तरीके से बना करके फ्रेंड्स देखना। ये मैंने फुल रेसिपी भी डाली है कि मैं किस तरीके से पूरा ही बनाती हूँ, तो उसकी रेसिपी मेरे चैनल पर पहले से ही है। और नेक्स्ट मेरा यहाँ पर है आटे को लेकर। तो रोटी के लिए आटा सभी गूँथते हैं, हम बिना गूँथे तो रोटी बनती ही नहीं है। तो यहाँ पे मैंने आटा लिया है गेहूँ का। इसमें मैं एक चीज़ आपको बताऊंगी कि आप उस चीज़ को ऐड करने के बाद आपका आटा है जो बहुत ही अच्छी टेस्टी रोटी बनेगी आपकी। आपका जो रोटी का नॉर्मल रोटी ही बनानी है इससे, जो हम डेली रोटी बनाते हैं, तो आटे में आप एक चीज़ मिक्स कर दें, इससे आपका आटा एकदम सॉफ्ट लगेगा, रोटी एकदम सॉफ्ट मुलायम बनेगी और रोटी बहुत टेस्ट बढ़ जाता है रोटी का। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच देसी घी। घी को थोड़ा मैंने पहले मेल्ट कर लिया था, उसके बाद एक चम्मच देसी घी लेने के बाद आप इसे आटे में अच्छे से सारे में कर दें मिक्स। उसके बाद नॉर्मल पानी जो भी आप लगाते हैं आटा गूंथ लें रोटी बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैं रोटी बनाऊंगी इस आटे से, आप इसे पराठे भी बना सकते हैं। तो अब अच्छे से कर देंगे इसे मिक्स। आप फ्रेंड्स इस तरीके से करके देखना, एक चम्मच देसी घी अगर आप ऐड करोगे तो रोटी बहुत मुलायम बनती है, काफ़ी टाइम तक रोटी एकदम सॉफ्ट रहती है। अच्छे से पहले मिक्स करना है, उसके बाद आप आटा गूँथ लें अपने हिसाब से, जैसा भी आप आटा गूँथना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं सारे में मिक्स करके बाद आटा गूँथ लेती हूँ, यही मेरा टिप्स है इसमें।
और नेक्स्ट मेरा यहाँ पे है कैसरोल को लेकर के। क्या हो रहा है कि गर्मी के टाइम में अगर इसमें हम दो चार घंटे के लिए भी रोटियाँ रख दें और इसे एक दो दिन साफ़ ना करें तो इसमें ना काफ़ी सारी स्मेल हो जाती है। तो उसे स्मेल से बचने के लिए आपको क्या करना है, एक तो आपको इसको डेली ही साफ़ करना है। अगर सुबह में नहीं कर सकते हैं तो सोने से पहले जब हम बर्तन साफ़ करते हैं, सारा किचन क्लीनिंग करते हैं, तभी आप इसे बिल्कुल खाली कर दें। इसमें पहले रोटियाँ स्टोर ना करें। जैसे बहुत लोग होते हैं ना, शाम को रोटी बच गई तो इसी में रख देते हैं, ऐसा ना करें। रोटियाँ हमेशा ना रख के रखें इसमें, तभी इसमें स्मेल होती है। अगर इसे आप साफ़ कर दोगे तो स्मेल बिल्कुल भी नहीं होगी। तो मैं इसमें एक टिप्स ये है कि जब भी आप इसमें रोटियाँ रखें उसके पहले आप इसमें एक टिशू पेपर रखें और टिशू पेपर रखने के बाद जिसमें भी आप रोटी रखते हैं, कोई कपड़ा है जो भी रखते हैं, सबसे पहले आपको नीचे टिशू पेपर डाल देना है। इससे क्या होगा कि जितना भी मॉइस्चर होता है ना, रोटी हम इसमें बंद करके ढक्कन लगा के रखते हैं, रोटी जो होती हैं वो मतलब नीचे वाली रोटी तो बिल्कुल जैसे हो जाती है, फिर खाई ही नहीं जाती। तो आप टिशू पेपर डाल के रखें इसमें जब रोटियां रखें उससे पहले। तो आप इस टिप्स को फॉलो कर सकते हैं और ये आपको ध्यान रखना है कि डेली ही आपको कैसरोल साफ़ करना ही है। और फ्रेंड्स, ये टिप्स मेरी कैसरोल को लेकर जो थी, आपको इसमें चाहे आप टिशू पेपर रख लें या फिर न्यूज़पेपर रख लें, जब तक आप इसे अच्छे से डेली साफ़ नहीं करोगे तो इसकी स्मेल कभी भी नहीं जा सकती है। आपको डेली साफ़ करने के बाद ही आपका जो रिज़ल्ट है इसमें अच्छा आता है। क्या रिज़ल्ट मतलब कहने का यही है मेरा कि आप कोई भी चीज़ हो, जब इसमें हम रोटी वगैरह रखते हैं और एक दो दिन भी आप छोड़ दोगे उसमें तो कभी भी स्टोर नहीं करनी। आप अलग बर्तन में अगर होता है ना, रोटियां बच जाती हैं, गाय के लिए रखते हैं हम या फिर डॉग वगैरह के लिए रखते हैं, तो उनको अलग किसी बर्तन कर लें, कैसरोल में स्टोर ना करें। इसमें तभी रोटियां रखें जब तक मतलब आपको खानी है। जैसे आप सुबह में बना रहे हो दोपहर में खानी है या फिर शाम को बना रहे हैं तो एक साथ बना के हम रख लेते हैं, तब खाते हैं। तो आप बर्तन जब भी साफ़ कर रहे हैं तो साथ में डेली साफ़ करोगे तो आपका कैसरोल हमेशा ही साफ़ रहेगा, स्मेल फ्री रहेगा। ऐसा कोई टिप्स नहीं होता है साफ़ करने के अलावा कि आपका जो बर्तन है आप साफ़ ना करें, इसमें चाहे अखबार रखें या टिशू पेपर रखें, अब बिल्कुल भी मतलब सही नहीं रहता है। मेरा मतलब यही है, मैं हमें जो मैं फॉलो करती हूँ वही मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ कि मैं अपने कैसरोल में को किस तरीके से मतलब यूज़ करती हूँ, वही मैंने आपके साथ में शेयर किया है।